पाठ 20 अनुच्छेद लेखन। अनुच्छेद का अर्थ है परस्पर संबंध वाक्यों का लघु समूह, अर्थात अनुच्छेद आपस में संबंध रखने वाले वाक्यों का एक ऐसा समूह है जिसमें किसी घटना, दृश्य अथवा विषय को सारगर्भित ढंग से प्रस्तुत किया जाता है। इसमें विषय से बाहर की कोई बात नहीं होती और विषय का विस्तार या पल्लवन भी एक बिंदु तक ही सीमित रहता है। निबंध, पत्र, लेख आदि वास्तव में अनेक अनुच्छेदों का समूह होते हैं। अतः आवश्यक है कि अनुच्छेद लिखने का अभ्यास किया जाए। अनुच्छेद लिखने के लिए हमें निम्न बातों को ध्यान में रखना चाहिए। अनुच्छेद में किसी भूमिका या उपसंहार की आवश्यकता नहीं होती। अनुच्छेद में अपने विचार सीमित शब्दों में प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत करने चाहिए। अनुच्छेद में क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। अनुच्छेद की भाषा सरल तथा प्रभावोत्पादक होनी चाहिए। अनुच्छेद में वाक्य छोटे किंतु अर्थपूर्ण होने चाहिए। अधिकार नहीं, सेवा शुभ है। सेवा अपने आप में पूर्ण स्वाधीन है, किंतु बिना सेवा के अधिकार भयंकर दैत्य बन जाता है। सेवा के संकेत चिन्हों पर चलकर ही अधिकार जल कल्याण कर सकता है। इसकी संगति से अधिकार की पूजा की जाती है तथा इसके आशीर्वाद से ही अधिकार मानव हृदय का प्रिय बनता है। जहाँ अधिकार कोरा होता है, वहाँ वह दम्भी, दुराभिमानी व अपकारी बनकर विश्व का घृणा भाजन बन जाता है। प्राचीन काल में अधिकार सेवा का सेवक था, आज्ञाकारी था। अधिकारियों के हृदय में सेवा भावना की प्रधानता होती थी, जिस हेतु वे सदा के लिए अधिकार का जंजाल मोल ले लेते थे। राम अधिकारी नहीं सेवक थे, तभी तो मानव से देवता बन गए। किंतु अब अधिकार में सेवा की प्रेरणा नहीं रही, तभी तो वह आज आतंक का प्रतीक और अत्याचार का आधार बन गया है। माँ, कितना प्यारा शब्द है माँ। इसे सुनते ही समस्त चिंताएँ, कष्ट, रोग आदि स्वतः ही दूर हो जाते हैं। माँ को हम अम्बा, जननी, मम्मी, मैया, मम्मा, यहाँ तक कि अम्मा कहकर भी बुलाते हैं। माँ हमें जन्म देती है, अपना दूध पिलाकर हमें पालती पोषती है, रात को खुद गीले में सोकर हमें सूखे में सुलाती है, खुद भूखी रहती है लेकिन हमें खाना खिलाती है और हम पर किसी भी प्रकार के कष्ट या दुख की छाया भी नहीं पड़ने देती। माँ से बढ़कर कोई प्यार नहीं कर सकता। माँ प्यार और त्याग की साक्षात मूर्ति होती है, इसलिए जब हम किसी कष्ट या दुख में होते हैं तो मुँह से अनायास ही हाय माँ, अरे मैया शब्द निकलते हैं।
कभी भी हमारे मुख से हाय पिताजी, अरे पापा शब्द नहीं निकलते। इसलिए हमें आजीवन माँ का कृतज्ञ होना चाहिए और तन मन धन से अपनी माँ की सेवा करनी चाहिए। सत्यमेव जयते। धर्मशास्त्रों में सत्य को परिभाषित करते हुए कहा गया है कि जो नित्य है वही सत्य है। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि सत्य ही वह तत्व है जो न तो कभी बदलता है और न ही किसी भी परिस्थिति में विचलित होता है। हमारे प्राचीन धर्म ग्रंथों में भगवान श्री राम को सत्य के रूप में निरूपित किया गया है, क्योंकि भगवान श्री राम प्रतिकूल परिस्थितियों में भी अपने पद से कभी विचलित नहीं हुए थे। महापुरुषों के अनुसार जहाँ सत्य है, वहाँ ईश्वर, आनंद, उन्नति, सुख एवं कल्याण है। इसके विपरीत जहाँ असत्य है, वहाँ पतन, अवनति, पराजय एवं अपयश है। सत्य को अविनाशी और असत्य को नश्वर माना गया है। शास्त्रों में सत्य की महिमा का शंखनाद करते हुए उद्घोष किया गया है। सत्यम शिवम सुंदरम, अर्थात सत्य ही शिव है और शिव ही सुंदर है। अतः सत्य का पालन करना मानव का परम धर्म है। वर्षा ऋतु। भारत में छह ऋतुएँ पाई जाती हैं, बसंत, ग्रीष्म, शरद, वर्षा, हेमंत और शिशिर। इन सभी ऋतुओं में वर्षा ऋतु का अपना विशेष महत्व है। वर्षा ऋतु के आते ही काली काली घटाएँ आकाश में छा जाती हैं, बादल गरजने लगते हैं, बिजली चमकने लगती है। चिरकाल से धूल धूसरित पत्ते धुल कर निर्मल हो जाते हैं, चारों ओर हरियाली छा जाती है। सर्वत्र मेंढकों की टर टर सुनाई देने लगती है। काले काले मेघों को देखकर मयूर प्रसन्न होकर नाचने लगते हैं। कोयल का स्वर कानों में मधुरता का संचार करने लगता है। वृक्षों पर आम और जामुन की बहार प्रत्येक मन को मोह लेती है। इस ऋतु से अनेक पर्वों का शुभारंभ हो जाता है। तीज और रक्षाबंधन का पर्व भारतीयों में सांस्कृतिक चेतना का संचार करता है। वर्षा से अनेकों लाभ हैं। किसान का तो जीवन ही वर्षा ऋतु पर निर्भर करता है। यदि वर्षा न हो तो अकाल की स्थिति पैदा हो जाती है। वर्षा से नदियों और तालाबों में पानी भर जाता है। वर्षा का जल बिजली उत्पादन में भी सहायक होता है। वर्षा कई प्रकार से कष्टदायक और हानिकारक भी होती है। अधिक वर्षा होने से बाढ़ की स्थिति पैदा हो जाती है। घरों दुकानों में सर्वत्र पानी भर जाता है। मार्गों व सड़कों पर पानी भरने से यातायात में कठिनाई होती है। मच्छरों के पैदा होने से भयानक रोग भी फैल जाते हैं, जिससे महामारी फैलने का खतरा उत्पन्न हो जाता है। किंतु फिर भी वर्षा ऋतु जीवनदायिनी जल प्रदान करने के कारण अत्यंत महत्वपूर्ण है। पाठ।